गाइस मेरे सुभा का सारा काम हो चुका है लिपर चुका है सिर्फ शेकर जी निकलना बाकी है वो चले जाएंगे अपना काम पिर तो मैं थोड़ा बहुत फ्री हो जाओंगी मैं सोची कि आज बाहर का कुछ काम है उसको में लिप जाओंगी लेकिन होगा नहीं क्योंकि अब घर में कुछ गेस टाने वाले हैं क्योंकि शेकर जी को अभी अभी फोन पर शेयता अपलग सुन रहो कि बात हो रहा है कुछ गेस टाने वाले हैं घर पे उन लो के लिए कुछ बनाना है तो मैंने सोचा कि चलो अज क्या बनाएं बिर्यानी बनाते हैं बहुत दिन से नहीं बनाई हूँ और फिन अवरात्री भी स्टार्ट हो जाने वाली है तो घर में तो वो सब बनेगा नहीं तो मैंने सोचा कि क्यों ना भी बना लेती हूँ सारा काम मेरा हो गया सुबा से लिपड़िया सुबा से मतलम पूरी तरह से मैं अल्मोस ठक चुकी हूँ आज मुझे सच में बाहर में कुछ काम था मुझे निकलना था ना फ्रेंड लोगों के साथ मैं सोची थी कि थोड़ा सा टाइमस में करूंगी कुछ खरीदारी भी करना था लेकिन आज होने वाला नहीं है चलो कोई नहीं मैं अभी चलू किच्छन के तरफ क्योंकि ब्रेक्फिस औगेरा बनाने के बाद में थोड़ा सा रेस्ट भी कर ली हूँ तो कपरें बाद में तैब बना लूँगी, फिलहाल मैं किच्चिन में आओ, थोरा सा मैं बिर्यानी का प्रेपरेशन करूँ, अभी से नहीं करूँगी, तो फिर होगा भी नहीं, क्योंकि बारा बजे तक मुझे माई को स्कूल से लाने जाना है, तो यही सब काम चलते रहेग तो फिलहाल मैं सोच रही हूँ कि अभी मैं तैयारी कर लूँ, और बनाओं मैं आप लगों के साथ शेयर करूँ, क्योंकि अभी जो गेस्ट राने वाले हैं तो बिर्यानी से ज्यादा एज़ी और फटाफट बनने वाली कोई चीज होगी नहीं, और मैं बनाने, देखो मेर बनाओं मैं नहीं है, आप लोगों के साथ भी ऐसा सिच्वेशन होता ही होगा, I'm sure, आप लोगों के साथ भी ऐसा कुछ सिच्वेशन होता होगा, कि घर में कुछ बनाने का अमल हैं, लेकिन हैं नहीं, तो मैं ये पहले ट्राइ कर चुकी हूँ, क्या-क्या इंग्रिडियन् लेकिन पुफेटली, एग्जाटली, रेस्टोरन जैसा बिर्यानी बनके निकल के आएगा, देखके या खाके, किसी को पता तक नहीं चलने वाला है, कि इसमें ये ये चीज मिसिंग है, इसके सबस्टिट्यूट कुछ ही उसकिया गया है, तो मैं वो चीज करने वाली हूँ तो फिल्हाल चलिए, मैं तेयारी आप लोगों के साथ शेयर कर दूँ क्या क्या चीज चाहिए, और हाँ बिर्यानी मेना केवरे के बानी आप जडूरी यूज कीजिएगा, वो मेरे पास अभी है नहीं, उसके बदले में मैं बिर्यानी मसाला यूज करूँगी, तो वो भी मतलब टेस्ट में डिफरेंस देता है, उस तरह से डिफरेंस नहीं देता है, आपके पास बहुत समय हो सकता है केसर जो होता है, वो केसर अवलेबल ना हो, उसके जिगा में आप क्या यूज कर सकते हो, किसी को पता नहीं चले, तो वो मैं ना इंग्रिडियंस देके मैं आप तो चलिए फिल्हान में बनाने का तयारी करती हूं और आप लोगों के साथ रेसिपी शेयर करती हूं मैंने यहां पे सारा समान का तयारी कर लिया है और यहां पे ऑनियन में कट करके रखी हूं जूलियन्स में रफली और आलू भी कट कर लिया है और यहां पर एक किलो के आसपास चिकन है और चावल मैंने भीगो के रख दिया एक घंटे के लगबख आसपास हो गया है यह लॉंग रेन बासमती राइस है तो यही वाला बिर्यानी का चावल के लिए आप लोगियूस कर सकते है तो बस लॉंग रेन बिर्यानी का जो चावल आता है वही मैंने एक घंटा पहले ऐसे ही पानी में भीगो के छोड़ दिया था तो देखे कितना फुल गिया है चावल और मैं आपको बता दूँ कि एक किलो अगर चिकन ले रहे हैं आप तो आधा किलो के लगभग अप्याज ले लीजेगा ऑनियन इससे कम मत लीजेगा बस और यहां पे तीन टेमाटर और बड़े साइस का और इसके साथ हरी मिर्च जिंजर और गार्लिक और एक कटा हुआ निम्बू बस यह सारे चीज को मुझे पीस लेना है निम्बू को छोड़ के और यह रहा चिकन यह ना बोनलेस नहीं है वीट बोनी है तो चलिए मैने पहले यहां पे ना टेमाटर जिंजर गार्लिक हरी मिर्च इसको ना मिक्सी मैं मैंने पीस लिया है अच्छा से देखिए एक स्मूद और फाइन पेस्ट हो गया है अब मैं करूंगी मैरीनेशन चीकिन का मैरीनेशन करूंगी तो इसमें सबसे पहले मैं डालूंगी यह वाला पेस्ट जो मैंने बनाया था अच्छा बाइद वे इसमें पानी इस्तमाल मत कीजिएगा और उसमें डालूंगी नहल्दी कश्मीरी लाल मिर्च आदा चोटा चमच और उसके साथ खूब सारा धनिया के पाउडर दो बड़े चमच भर के धनिया के पाउडर और उसके साथ तेल और उसके साथ मैं डालूंगी एक चमच बियानी मसाला अच्छा ओयल मैंने ना रिगुलर ओयल उसकिया है आप चाहे तो मास्टर डॉयल भी उसकर सकते हैं पस इसमें डालूंगी नमक नमक स्वादनुसर यहीं पे डाल दीजिए और उसके बाद अच्छे से इसको मैरिनेट कीजिए हाथों की मदद से ताकि पूरा चिकन में मैरिनेशन में चिकन कोड हो जाए है और चिकन मैरिनेट होने के बाद इसको कम से कम आधा घंटा से 45 मिनिट तक रिस्ट करने के लिए छोड़ना परता है तो आप अगर इसे जादा टाइम रिस्ट कराना चाहते हो चिकन को तो इसको अब फ्रिज में सेट कर सकते हो तो बस चलिए मैरिनेशन मेरा कम्पलीट हो किया है अब ढ़कन लगा के इसको 30 मिनिट तक हम छोड़ देंगे मीनवाइल मैंने बिरिस्टा का तयारी करना है यहाँ पर तो करहाई ले लिया है करहाई में आईल में ले चुकी हो आईल ना दो बड़े चमच मैंने आईल लिया भर के जो होता है दो बड़े चमच आईल लिया है आईल थोड़ा सा गरम हो जाए बस उसमें प्याज सारे डाल देना है क्योंकि हम लोग बिरिस्टा का तयारी कर रहे है तो चलिए यहाँ पर प्याज को अच्छे से भून लेना है और ताकि यह अच्छे से भून जाए इसका कलर भी चेंज हो जाए तो प्याज को एक दूसरे से खोलते हुए इसको भून लेंगे ज्यादा चलाने का जरूरत नहीं है नीचे से पक जाएगा तो एक बार अलट पलट कर देने से हो जाता है तो चलिए यहाँ पर प्याज मेरा भून रहा है तो यहाँ पर मैंने पानी गरम करने के लिए चरहा दिया है पानी थोड़ा सा मेरा गरम हो चुका है यहाँ पर हो रहा है और यहाँ पर बिरिस्ता त्यार मेरा हो गया है यह देखिए कितना अच्छा कलर आ गया है बस यही हम को चाहिए था मैं सामने से थोड़ा आप लोगों को दिखा रही हूँ इसी को बोलता है भूना हुआ जो ऑनियन होता है इसी को बेरिस्ता बोला जाता है और ये बिर्यानी में एक must ingredient है इसके बिना तो बिर्यानी अधूरा है बस इसका जितना oil है इसको मैं oil से separate कर लूँगी onions को और side कर दूँगी ताकि जितना oil है onion में सारे निकल जाए और ये oil हमको फेकना नहीं है इसको बाद में use करना है बस इसको मैं अलग एक bowl में निकाल लूँगी जितना oil है को कोशीश करना है कि साइड में आईल निकल जाए बस प्याज यहां पे मैंने निकाल लिया यहां उपर बिरिस्ता अम लोंका रिडी हो गया अब जो यह यह उयल है जो निकला है इसको हम रख देंगे बाद में इसको हम लोग यूज़ करेंगे तो बस चलिए यहां पे चिकन भी मैरिनेट हो गया है लगबख आदे घंटे के उपर इसमें मैं थोड़ा सा प्याज जो है थोड़ा सा मैं डालूंगी इसमें पूरा नहीं बाकी बचा लेंगे बिर्यानी के लिए और बस यहां पे जो आलू मैंने कट करके रखा था ना तो आलू इसमें मिला देंगे यह आप्शिनल है कम्पलीटली आप्शिनल है आप चाहे तो पोटाटो ना मिलाए लेकिन हम लोग डालते हैं बिर्यानी में कॉलकाता में बिर्यानी में आलू तो डलता ही है जी बस आलू को थोड़ा सा मैरिनेट कर लेंगे अच्छे से पोटाटो को ताकि पूरा मैरिनेशन में पोटाटो कोड हो जाए बस उतना तक ही मैरिनेशन करना है जादा कुछ नहीं करना है बस इसको और छोड़ना नहीं है इसको ढखकल ढगाके छोड़ देंगे हम 10-15 मिनित के लिए और यहां पे मेरा पानी और रेड़ी खॉल गिया है मतलब बॉयल आ गिया है तो इसमें मैं सारे खरे गरम मसाले मिलाओंगी तेजपता, लॉंग, छोटी, लाइची, दालचीनी का टुकरा तो सभी मैं डालके इसको खॉलाओंगी और उसके साथ जो निम्बू आधा कट करके रखी थी थी उसको मैं ये पानी में डालके खॉलाओंगी थोड़ा साथ, मतलब बॉयल आ जाए, बहुत अच्छा से बॉयल हो जाए तो बस इसमें मैं डाल दूँगी चावल, जो चावल में रखी थी भीगो के तो उसको मैंने पान्च छे पानी से वश कर लिया है और बस चावल को बॉयल होने के लिए ये पानी में डाल देंगे हम, और हांसी पानी में डालने से नहीं होगा अब पानी में थोड़ा सा नमक पहले से ही मिला दीजेगा, स्वाद अनुसर याद रखिए का चिकन में अल्रेडी नमक है, तो यहाँ पे पानी में भी नमक अब डालिएगा लेकिन बड़े साब धानी से मैंने नमक डाला था उसको वो रिकार्ड नहीं हो पाया था बस अब मैं मिला रही हूँ इसमें मास्ट रिगुलर ओयल मास्टर डाल नहीं रिगुलर ओयल बस 4 टेबल स्पून टी स्पून आक्चुली मैं यहां पे ओयल डालूंगी बस हो गया और ओयल इसमें नहीं डालना है बस वहां पे चावल मेरा पकरा है यहां पे मीन वायल मैंने एक पैन ले लिया है और जो प्यास का जो ओयल था ओयल मैंने छोड़ दिया था मतलब बचा के रख दिया था वो ओयल यह करहाई में डाल रही हूँ इसमें ये जो चिकन मैरिनेट करके मैं रखी थी ना उसको मैं इसमें डाल दूँगे डिरेक्ली एड कर दूँगी ओईल में ओईल गरम होने के तूरंत बाद और कुछ नहीं करना है बस चिकन को अब भी आपको ढखकन लगा के पकाना है बस और कुछ भी नहीं करना है बस चिकन मेरा यहां पर रेडी हो जाएगा जब तक चिकन सॉफ्ट ना हो जाए तब तक इसको आपको ढखकन लगा के पकाना परेगा तो मेरा लगभग 40 मिनिट के उपर लगा था और यहां पे तब तक बार चावल कंप्लीट हो गया है मतलब चावल रेडी हो चुका है यहां पे एक चावल में तोड़ के देखी भी हूँ तो चावल आलमोस 95% कुक हो चुका है इसे ज़्यादा कुक नहीं करना है चावल को इसको ना हम क्या करेंगे कि एक थाली में निकाल लेंगे चावल को मतलब फैला देंगे थोड़ा देरी तक फैन के नीचे छोड़ देंगे तो चावल पुरा खिला खिला बनेगा और आप अगर लेफट आपर राइस से भी बनाना चाते हो उसमें भी बड़ा अच्छा बनता है तो देखिए चावल मैंने यहाँ पे फैला लिया है और देखिए कितना अच्छा खिला खिला और खुला खुला चावल बना है ये देखिए कितना अच्छा से बना है ना तो बस चावल यहां पे मैंने निकाल लिया है थोड़ा सा रेस्ट कराएंगे चावल को तब तक देख लेते हैं चिकन मेरा रेडी हुआ है की नई तो ये देखिए चिकन का ओयल सेपरेट हो चुका है मतलब चिकन मेरा पूरी तरह से कमप्लीटली रेडी हो चुका है अब मैं यहां पे दूसरा एक बड़ा बरतन ले लूँगी उसमें डालूँगी जो चिकन है वो चिकन मैं इसके उपर में डाल दूँगी मतलब नीचे अब लेयर करने का वारी है बिर्यानी का में दिंग लेयरिंग तो चलिए बस यहां पे चिकन को अच्छा से फैला लेंगे ताकि चिकन सारे नीचे के तरफ से इवन साइज में चला जाए मतलब इवनली स्प्रेड हो बस इसके उपर चिकन के ऑनियन जो मैंने भून के रखा था मतलब बिरिस्ता और इसके उपर डालेंगे थोड़ी सी एक चमच बिर्यानी मसाला इस वेरी इंपॉर्टेंट इस स्टेज में आप के औरे का पानी भी उस कर सकते हैं बस अब लेयर में चावल इसके उपर से डाल देंगे हम जितना चावल था पूरा ही इसके उपर से डाल देंगे और चावल डालने के बाद हम एक काम करेंगे इसके उपर हम डालेंगे ये वाला पानी ये केसर वाला पानी नहीं है मैंने दूद में थोड़ा सा हल्दी को घोल दिया है लेकिन कोई पकर नहीं सकेगा कि ये केसर वाला पानी नहीं है ये ही छोटा छोटा टिप्स एंट ट्रिक्स में आप लोगों को दे रही हूँ क्योंकि जब आपके पास केसर ना हो अब इस तरह से हल्दी वाला बादूद भी यूज़ कर सकते हैं बस उसके उपर मैं डालूँगी मैं ओनियन जो ओनियन भून के रखी थी और उसके उपर से फिर से थोड़ा सा चावल बस इतना ही आपको करना है बिर्यानी के लिए और हाँ बाइदा वे चावल 90% 90-95% कुक्ट होना चाहिए पूरा 100% कुक्ट नहीं होना चाहिए थोड़ा सा टाइट रहना चाहिए चावल ताकि दम में जब पकेगा चावल पूरी तरह से पकचाए तो बस यहाँ पे मैंने चावल का लेयर कर दिया उसके बाद हल्दी वाला दूर डाल दिया यहाँ पे केसर का पानी नहीं और इसके उपर से मैं डाल रही हूं बिरिस्ता जो ऑनियन में भून के रखा था थोड़ा बहुत अब यह जो मेरा साइड में अब देख रहें यह आप आटा का भी दम लगा सकते हो मैं कप्रा का लगा ड़ी हूं इससे थोड़ा सा असानी रहता है कप्रा जल्दी निकल जाता है और आप लोग चाहो तो यह जो लेयर है ना कप्रे का तो यह आप आटा का ही लेयर कर सकते ह ऐसे रेस्टूरंट में या बड़े-बड़े दुकान में करते हैं तो मैंने यहां पर रखा है कपरा का मतलब बेस और उसके उपर ढ़क दिया है बिर्याणी को और उसके उपर भारी एक समान रख दिया है रखने के बाद मैंने यहां पर एक तावा ले चुकी हो रोटी नही बिर्यानी को इसमें मैं बठा दूंगे इसके उपर और उसका उपर से तो भारी वाला समान मैंने देही दिया तो बस कम से कम 20 मिनिट पकाने के बाद ये मेरा रेडी हो चुका है ये देखिए लुक आड दिस इस माइन ब्लॉइंग ये देखने में जितना अच्छा आपको लग रहा है ना खाने में इससे भी ज़्यादा टेस्टी था तो ये देखिए मैं अंदर से निकारी हूँ पूरा बना है ना रेस्टरॉन जैसा बिर्यानी जैसे हम लोग रेस्टरॉन में जाते हैं जिस तरह का बिर्यानी देते हैं वैसा ही ये बना था देखने में भी और स्वाद में भी बड़ा यमी बना था और इसके साथ चलिए ये तो रेडी हो गया इसको मैं प्लेटिंग कर लेती हूँ अच्छे से तो चलिए ये प्लेटिंग मेरा हो चुका है ये मस्ट्राइ रेसिपी है अब लोग घर में इस तरह से ट्राइ कीजिए छोटे छोटे चीज़ों को चेंज करके मतलब tips and tricks फॉलो करके जरूर अब ट्राइ कीजेगा गाइस जस नाव मैं लंच बना के आई हूँ और बहुत गर्मी लग रहा है तो प्लीज एवाइट करो फैन का फैन चल रहा है और इतना थगे हूँ भी जाओंगी मैं माई को स्कूल से लाने और रेंडी सारे बारा 12-30 हो रहा है मैं जाओं उसको स्कूल से लाने मैं यहाँ पर आज ब्लॉग को एंड कर रही हूँ अगर बिर्यानी का रेसिपी पसंदा है तो एक लाइक जरूर कर दीजिएगा शेयर कर दीजिएगा और प्रेंस और फैमली के साथ और चैनल में नए है तो सब्सक्राइब जरूर कर दीजिएगा तो चलिए मैं जाड़ी हूँ बच्चा को स्कूल से लाने और आप लोगों से मैं मिलती हूँ कल एक फ्रेश ब्लाग में किसी नई रेसिपी के साथ तब तक के लिए बाइ-बाइ टेक क्यार और थैंक यू फर वाचिंग गाइस और धर में ट्राइजरूर कीजिएगा बिर्यानी एक दम रेस्टरेंस ट्याल बनता है चली बाइ-बाइ टेक्यार और थैंक यू फर वचिंगाइस